क्यों किसानों को problem solving में PhD की जरूरत होती है? क्योंकि कभी-कभी तो बात होती है बकरी, घास और शेर को बचाने की. एक बार की बात है, एक चतुर किसान नदी के किनारे एक बकरी, घास का गठर और एक शेर के साथ खड़ा था. उसकी नाव इतनी छोटी थी, कि वो सिर्फ एक को ही एक बार में ले जा सकता था. तो उसने सोचा, अगर वो पहले शेर को ले जाता है, तो बकरी घास चट कर जाएगी. और अगर वो पहले घास को ले जाता है, तो शेर बकरी को खा जाएगा. बड़ी मुश्किल नहीं, लेकिन इस किसान के पास एक ब्लान था. पहले वो बकरी को नदी के पार ले गया, फिर वो अकेला वापस आया और शेर को ले गया. लेकिन रुकिये, वो अपने साथ बकरी को वापस ले आया अब उसने बकरी को छोड़ दिया और घास को शेर के पास ले गया आखिर में वो एक बार फिर वापस गया और बकरी को ले आया और बस ऐसे ही सब सुरक्षित पार हो गए किसान की तेज सोच ने दिन बचा लिया और कोई भी भूखा नहीं रहा अब इसको कहते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग